पहला वर्ड है स्पाइरलिंग। स्पाइरलिंग शब्द का मीनिंग क्या होता है? कोई चीज बहुत तेजी से आगे बढ़ती हुई जा रही है, इसका मतलब वो क्या कर रही है? स्पाइरल कर रही है। ऐसे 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 करते हुए जाना, दैट मीन्स स्पाइरल करना। इंक्रीजिंग रैपिडली, एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? Verb. Synonyms escalating, skyrocketing means बहुत तेजी से बढ़ना। एंटोनिम्स हो गए प्लमेटिंग के ऊपर डबल स्टार मार्क करो, इंपॉर्टेंट वर्ड है। प्लमेटिंग मीन्स नीचे की तरफ आना, कम होना। कॉन्ट्रैक्टिंग मीन्स नीचे की तरफ आना, गिरना। और भी हम इसको क्या कह सकते हैं? प्लंजिंग कह सकते हैं। प्लंजिंग का मीनिंग भी क्या होता है? नीचे की तरफ आना, गिरना। तो तेजी से बढ़ते हुए फूड प्राइसेस जो है, इसकी वजह से मुश्किलें आ गई हैं और बहुत सारी कंट्रीज में अनरेस्ट भी हो चुका है। क्यों? क्योंकि प्राइसेस तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। अब ये V one plus I N G है, इसलिए हम इसको एडजेक्टिव की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पे ये कैसे यूज हुआ है? यहाँ पे ये एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। अगले वर्ड पे आते हैं सोरिंग। सोरिंग का मीनिंग भी वही होता है, तेजी से बढ़ना, इंक्रीज करना बहुत तेजी से। Rise very quickly to a high levels, बहुत तेजी से बढ़ जाना। हाइटन करना, राइज करना, स्पाइरल करना, एस्केलेट करना, स्काई रॉकेट करना और क्या करना, ऊपर की तरफ जाना। एंटोनिम्स हो गए ड्रॉप करना, फॉल करना मीन्स गिरना। तो जो तेजी से जो बढ़ रहा है प्राइस नेचुरल गैस का, ये बहुत चिंता वाली बात है क्योंकि बहुत सारे पावर प्लांट्स में नेचुरल गैस का ही इस्तेमाल होता है। ये भी V one plus I N G है, तो वर्ब तो ये है ही और साथ ही साथ एडजेक्टिव की तरह भी इस्तेमाल हो सकता है। अगले शब्द पे आते हैं। अगला शब्द है बिनाइन। इसमें रूट वर्ड है बेटा बेनी। दो रूट वर्ड्स होते हैं बेनी और ईयू। दोनों ही रूट वर्ड्स का मीनिंग होता है गुड, अच्छा। इसके दो ऑपोजिट रूट वर्ड्स होते हैं मैला और कैको। दोनों ही रूट वर्ड्स का मीनिंग होता है खराब। तो बिनाइन का मीनिंग क्या हो गया? कोई चीज जो अच्छी हो, काइंड हो, जेंटल हो। मेलाइन का मीनिंग क्या हो जाएगा? M A L I G N, कोई चीज जो खतरनाक हो, खराब हो। तो बिनाइन इज व्हाट, कोई आपको कुछ डैमेज ना पहुंचाए, बिल्कुल सौम्य हो, इनोक्यूअस हो, एनोडाइन हो, मीन्स काइंड हो, जेंटल हो। एंटोनिम्स हो गए परनीशियस मीन्स खतरनाक हो, बेलफुल खतरनाक हो, मेलाइन ईवल हो। तो इंडस्ट्री का जो एनवायरनमेंट है वो क्या है, is in the industry's environmental impact, जो इंडस्ट्री का एनवायरनमेंट पे इम्पैक्ट पड़ता है वो क्या है, बिनाइन है, मतलब हार्मलेस है, नुकसान नहीं पहुंचा रहा, पॉजिटिव भी है। किसी नाउन के बारे में बात कर रहे हैं तो part of speech is adjective. अगला वर्ड है इम्पोजिशन। लास्ट में आई ओ एन लग रहा है, इसका मतलब क्या है, नाउन। इसकी वर्ब फॉर्म होती है इम्पोज। इम्पोज करने का मतलब क्या होता है, किसी चीज के ऊपर कोई चीज इम्पोज कर देना, आपके ऊपर टैक्स इम्पोज कर दिया गया, पेनल्टी इम्पोज कर दी गई, मीन्स लगा दी गई। तो लगाना इज इम्पोज और इसका नाउन फॉर्म लागू कोई चीज हुई हो उसको क्या बोलते हैं, imposition. The imposition of tax means tax impose किया गया।
सिनोनिम्स हो गए एनफोर्स करना, इनैक्टमेंट मीन्स लागू कर देना किसी चीज को। एंटोनिम्स हो गए रिनाउंसिएशन, त्याग देना, निग्लेक्ट, इग्नोर कर देना। तो जो टैक्स लगाया गया बुक्स पे, उसकी वजह से क्या हो गया, बुक्स का प्राइस बहुत तेजी से बढ़ गया। पार्ट ऑफ स्पीच जैसे कि हमने कर ही लिया था, ये शब्द आपका नाउन था। अगले शब्द पे आते हैं, next word is prevailing. Prevailing कोई चीज चलती रहे, किल्विश का डायलॉग था, अंधेरा कायम रहे, मे द डार्कनेस प्रिवेल। तो प्रिवेल का मीनिंग क्या होता है, कायम रहना, कोई चीज बनी रहे, कोई चीज एक पर्टिकुलर प्लेस पे पर्टिकुलर टाइम पे बनी रहे, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं प्रिवेलिंग। वर्ब है। सिनोनिम्स क्या हो गए, एक्सटेंड, ऑनगोइंग मीन्स वही बनी हुई है, उसी टाइम पर है। एंटोनिम्स हो गए एंसुइंग, इम्पेंडिंग, मतलब तो प्रिवेलिंग का मीनिंग क्या था, प्रिवेलिंग का मीनिंग था कोई चीज जो बनी हुई है। तो she wore her hair in the prevailing fashion, जो फैशन चल रहा है उसने अपने बालों को वैसे ही बनाया, एंड लुक्ड इवन प्रिटियर, और भी ज्यादा वो अच्छी लगी। कोई दिक्कत किसी को? चलो अगला वर्ड है टेमिंग। टेम करने का मतलब क्या होता है, एनिमल्स को टेम किया जाता है, मीन्स कंट्रोल करना किसी को, that means taming. Controlling something dangerous और पावरफुल, किसी चीज को कंट्रोल करना, किसी चीज को अपने वश में ले लेना, इसका मतलब क्या होता है, टेम करना। आपने उसको टेम्पर किया, कर्ब किया, मतलब उसको रोका डेंजरस होने से। एंटोनिम्स हो गए इंटेंसिफाई कर देना, ऑगमेंट कर देना और बढ़ा दिया किसी चीज को। तो ही विल नीड टू, उसे अपना जो गुस्सा है उसको कंट्रोल करना पड़ेगा अगर उसे सक्सेसफुल होना है तो। तो अगर उसे सक्सेसफुल होना है तो उसे अपने गुस्से को कंट्रोल करना पड़ेगा। एक्शन की बात कर रहे हैं, part of speech is what, right, it is a verb. चलो आगे बढ़ते हैं, अगले वर्ड पे आते हैं। Next word is festering. Festering word का मीनिंग होता है किसी भी चीज को आपने क्या किया और खराब कर दिया। एक होता है ना, नमक, सॉरी, आग में घी डाल दिया, जले पे नमक छिड़क दिया, इसका मीनिंग क्या है, दर्द को और बढ़ा दिया। तो आपने क्या किया, फेस्टर कर दिया। फेस्टर मीन्स और ज्यादा कोई चीज खराब हो गई क्योंकि आपने उसको अच्छे से डील ही नहीं किया। खराब हो जाना, डीपन हो जाना, एग्जाकरबेट हो जाना, मीन्स दर्द और बढ़ गए। दर्द दिलों के कम नहीं हुए, दर्द दिलों के बढ़ गए, मीन्स फेस्टर हो गए। एंटोनिम्स डिसिपेट, फैल गए, कम हो गए भाई, लेसनिंग कम हो गए। Instead of talking the matter over with him, बात करने के बजाय उसने क्या किया, हर रिसेंटमेंट, उसका जो नाराजगी थी उसने उस नाराजगी को क्या किया, बढ़ने दिया। तो उसने बात तो की नहीं उस मैटर पे, नाराजगी और क्या हो गई, बढ़ती चली गई। एक्शन की बात कर रहे हैं, part of speech is verb.
अगला वर्ड है डेंट पहुंचाना। डेंट करने का मीनिंग होता है किसी के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट डालना। गाड़ी में डेंट लग जाता है, मतलब किसी ने ठोक दी गाड़ी पीछे से तो डेंट लग गया, तो डेंट का मीनिंग क्या होता है? किसी चीज को नेगेटिवली इम्पैक्ट करना, खराब तरीके से इम्पैक्ट करना, इस डेंट पहुंचाना, डैमेज कर देना किसी चीज को, रेप्यूटेशन को, कॉन्फिडेंस को, किसी की किसी की बॉडी को डेंट पहुंचा देना मीन्स खराब कर देना किसी को। It's a very negative word, बहुत नेगेटिव शब्द है ये। Part of speech is action की बात करनी है तो ये शब्द आपका वर्ब हो गया। अंडरमाइन पे डबल स्टार मार्क करो, इंपॉर्टेंट वर्ड है। अंडरमाइन करना, इम्पेयर करना, दोनों का मतलब क्या होता है? चोट पहुंचाना, किसी चीज की वैल्यू को कम कर देना। एंटोनिम्स, स्ट्रॉन्ग बना देना, बूस्ट कर देना और स्ट्रॉन्ग कर देना। तो ऐसा लगता है कि कोई भी चीज उसके कॉन्फिडेंस के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं डाल सकती है। एक्शन की बात कर रहे हैं, वर्ब था। आगे बढ़े, चलो अगला वर्ड है एंडोर्स करना। एंडोर्स करना मीन्स किसी चीज को पब्लिकली सपोर्ट करना। फॉर एग्जाम्पल ऐश्वर्या राय जो है आ, किसी हेयर कलर को एंडोर्स करती है। शाहरुख खान जो है या फिर सलमान खान जो है पेप्सी को एंडोर्स करते हैं। तो एंडोर्स करने का मीनिंग क्या होता है? पब्लिकली किसी चीज को सपोर्ट करना, पब्लिकली किसी चीज को एडवोकेट करना, समर्थन करना, किसी चीज को चैंपियन करना, दैट मीन्स एंडोर्स करना। एंटोनिम्स क्या होगा? डिनाउंस, त्याग दिया, डिप्लोर, नफरत कर ली। एक्शन की बात कर रहे हैं, वर्ब। तो उस पार्टी के जितने भी मेंबर्स थे सबने सपोर्ट किया कि जो लैंड माइंस हैं उनके ऊपर क्या किया जाए, बैन लगाया जाए। सभी लोगों ने इस बात को सपोर्ट किया। अगला शब्द है रियाल्म। रियाल्म का मीनिंग क्या होता है? पूरा का पूरा एरिया, पूरा का पूरा स्फीयर, मतलब जहां पे वो काम हो रहा है उसका पूरा का पूरा स्कोप, उसको क्या बोलते हैं? रियाल्म, स्फीयर, डोमेन। उसके जो इंटरेस्ट हैं वो पॉलिटिक्स के एरिया में है, तो पॉलिटिक्स में वो जाना चाहता है। समझ आ रही है वोकैबुलरी सभी को? एक फ्रेजल वर्ब यूज हुआ है शॉर्ट ऑफ। शॉर्ट ऑफ का मीनिंग क्या होता है? कमी होना किसी चीज की। तो he is short of confidence, इसका मतलब क्या है? उसके अंदर थोड़ी बहुत कमी है किस चीज की? कॉन्फिडेंस की। लिटिल लेस देन, थोड़ा बहुत जितना चाहिए उससे कम उसके अंदर क्या है? कॉन्फिडेंस है। Walk the talk, you should walk the talk. जैसा आप बोलते हो आपको एक्शन भी लेना चाहिए। आप सिर्फ बोलो ही बोलो मत, करके भी दिखाओ उस चीज को। आप बोल तो देते हो मैम हम अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं तैयारी में, लेकिन उस चीज को करके भी दिखाओ, है ना। You should walk the talk means putting your words into action, showing showing that कि जो आप कहते हो आप उसको करते भी। Vocabulary क्लियर सभी को?